हाई गाईज वेलकम बैक तो मैं चैनल मैं हूँ सुगम और मेले चैनल पर फिर चिक बर आपको सागत है तो जस मैं अभी नहा के आई हूँ और मैंने सिफ एक चीज ट्राई की है नहाने से पहले और वो मैं दो तीन दिन से ट्राई कर रहे हूँ और यकीन मानिये फ्रेंट्स आपका जो टमी एरिया है ना वो बहुती जल्दी श्रिंख होने लगेगा यानि सिकुरने लगेगा अंदर जाने लगेगा आप सब जानते हैं कि आप्टर पिंगन्ती जब आपका ऑपरेशन होता है तो पेट का जो अब्डॉमनल एरिया होता है यानि लिछला हिस्सा होता है वो कहीं ना कहीं उसके इसके लिए ज्यादा डेड हो जाती है कि वो अंदर नहीं जाता है और पेट बिल्कुल सपाट न जाता है यह मैं के साथ भी होता है कि उमका अब्डॉमनल एरिया लटक जाता है पेट का उपरी हिस्सा तो अंदर गरना आसान है लेकिन जो निचला हिस्सा है वो अंदर करना बहुत ही मुश्किल है आप जितनी एक्सरसाइस कर लीजे वो जल्दी नहीं जाता है डाइट भ एक हपते में देखने को मिलेगा यानि 1-1.5 इंच तक आपका अब्डॉमनल एरिया लगेगा यारि के अंदर होने लगेगा और यह सिर्फ आपको नहाने से पहले करना है वो मैं बताओं कि क्या करना है क्या करना है क्योंकि मैं कर रही हूं इसे और मुझे इसको रिजर्ट अमेजिंग मिल रहा है और इस लॉक्डाउर में मैं काफी अच्छा वेट लॉस कर रही हूँ जो मेरे रेगुलर पॉलोवर है उन सब को पता है कि मेरा बेट गें हो गया था किललीररर्रा पॉलउवर다면 मेरे अच्छा वेटलर स्फचा थी । नहीं की जड़े पारी था और शिए पर देषी आफ नहीं cell काना चंस्ट था था मेरा थारीट थे जाने हुड़। इन सारे कारनों के वज़ेसे मेरा वेट जहें बढ़ीया था लि trata ili ki this lockdown में म। इतना अच्छा वेट लॉस कर रहे हूं इतना ज्यादा पॉजिटिव एनरजी है मेरे अंदर लोगों के ऐसा है लॉक्डाउन है क्या करें लॉक्डाउन है आप यह सोचिए कि लॉक्डाउन है मेरे पास अपने को टाइम देने के लिए टाइम है ऑफिस जाना होता है यह कर इस समय आपके लिए अपने लिए टाइम है यानि कि बहुत से मैं बहुत छोटे सोधान देती हूं जो लड़किया है वो जल्दी जल्दी बालों में तेल महीं डालती है मुझे कल ओफिस जाना है यह वाले जाना है इस समय आपके साथ ऐसा कुछ भी नहीं है ना आपको पानी का पाणी में नहीं जाओत चैता तरह और 6 का नहीं तयों तो फिरूम nuestras ना पार बालों में जल्दी सोटार कशाना है तो छेपलों में जय ले लेख रिए जातून का देल का देल मुझे स्टैन ना आपको जेखोर का यह यह ए सकते में डाली आपको पीयों आपको शान लेस्टेटी बता रही हूं क्योंकि अल्रडी मैंने इसे बना लिया है तो आपको एक साफ जार में एलोवेरा जेल लेना है या सौरी फेश वास लेना है इसके बाद आपको वन टेबल इस्पून यहां पे जैतून का तेल लेना है जैतून का नहों तो नारियल का भी चलेगा इसके बाद आपको इसमें डालना है शहद और शहद भी किसी कंपनी का हो कोई भी ऐसा नहीं है प्योर हो तो ज्यादा बेटर है अगर आपके पास तो वन टेबल इस्पून की क्वांटिटी में आपको यह भी एड़ करना है इसके बाद मैं यहां पे ग्लीसरीन लोंगी औ और ग्लीसरीन भी आपको वन टेबल इस्पून ही चाहिए और आइ थिंक यह सारी चीज़े आपके घर में अब्रिबल होंगी इस लॉकडाउन में भी कहीं भी बाहर जाने के जोते हैं इसके बाद मैं एड़ करूंगी इसमें लाल वाली दाल जिसे मशसूर भी बोलते हैं इसका पाउडर इसका अल्रेडी फेश वास मैंने बताया हुआ है इसके बाद आपको चाहिए गोंद गोंद को मिक्सी में पीस लीजेगा और आपको उसके बाद यह ऐसा मिलेगा इन सारी चीजों को अच्छे से मिला लीजे और इसे अपने बात्रूम में रख लीजे बात आपको इसे regular basis पर करना है पेट का area बहुत चिकना होगा पेट पे जो भी fat जम है वो बहुत तेजे से निकलेगा और सबसे magic काम इसमें जो गोंद का है क्योंकि गोंद कहीं ने कहीं वो आपके पेट पे बहुत अच्छे से वर करेगा पेट को support करने में help करेगा पेट पेट लेयर सी बांदेगा जिससे की पेट अंदर की तरफ दबेगा तो इस तरह से आपको डेली बेसिस पे ये 4-5 मिनट अपने नहाते टाइम करना है अपने नहाने से पहले और इसका रिजर्ट बहुती ज़्यादा पॉजिटिव होने माला है वीडियो चरह सब इंफॉर्मेटिव लगा हो लाइक कर दीजेगा चानल पसाना तो पड़ावर से सब्सक्राइब करिएगा मिलती हूँ बहुत ही जल्दी एक नहाए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई